संसद भवन परिसर में संसदीय समितियों की बैठकों का सिलसिला जारी है। संसद की गृह कार्य संबंधी संसदीय समिति ने आज लंबी बैठक की। इस दौरान COVID-19 महामारी और उससे जुड़े मुद्दों पर गहन पड़ताल की गई। इसके अलावा सामाजिक न्याय और अधिकारिता संबंधी स्थायी समिति ने भी अहम बैठक की, जिसमें माता-पिता और वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण कल्याण संशोधन विधेयक पर चर्चा की गई।
वरिष्ठ राज्यसभा सांसद आनंद शर्मा की अध्यक्षता वाली गृह कार्य संबंधी संसदीय समिति ने सुबह 11 बजे से दोपहर करीब सवा तीन बजे तक कोरोना संकट के मुद्दे पर चर्चा की। इस दौरान कोरोना संकट और प्रबंधन से जुड़े मसलों पर केंद्रीय स्वास्थ्य अनुसंधान विभाग के सचिव और भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद के महानिदेशक डॉक्टर बलराम भार्गव के साथ चर्चा की गई। समिति के सदस्यों ने कई मसलों पर विस्तार से सवाल भी पूछे। कई अन्य अधिकारियों से भी साक्ष्य लिए गए। इससे पहले समिति इस मुद्दे पर केंद्रीय गृह सचिव अजय कुमार भल्ला से साक्ष्य जुटा चुकी है। उधर सामाजिक न्याय और अधिकारिता संबंधी स्थायी समिति ने बुधवार को माता-पिता और वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण कल्याण संशोधन विधेयक पर अपनी तीसरी बैठक की। समिति ने बैठक में गैर सरकारी संस्थाओं के प्रतिनिधियों के साथ गहन विचार किया। सांसद रमा देवी की अध्यक्षता वाली इस समिति की बैठक में तेरह सदस्यों ने शिरकत की। माता-पिता और वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण संशोधन विधेयक 2019 बेहद अहम विधेयकों में एक है। ये विधेयक 11 दिसंबर 2019 को लोकसभा में प्रस्तुत किया गया था। इसके बाद विधेयक को संसदीय समिति को पड़ताल के लिए सौंपा गया, लेकिन कोरोना संकट के चलते समिति समय पर रिपोर्ट नहीं दे पाई। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने समिति को सितंबर तक रिपोर्ट जमा करने की अनुमति दी है। अरविंद कुमार सिंह, Rajya Sabha TV.